खुशबू की मृत्यु के मामले में पति योगराज धारा 306 के अंतर्गत गिरफ्तार। पति योगराज ने खुशबू के परिजनों को बिना सूचित कर किया था अंतिम संस्कार। साले की शादी में प्रेमी सोनू को शादी का कार्ड देने को लेकर पति योगराज की पत्नी खुशबू से चल रही थी अनबन। पांच छह महीने पहले योगराज ने अपनी पत्नी खुशबू को सोनू के साथ देखा था आपत्तिजनक स्थिति में। थाना धामपुर पुलिस के अनुसार दिनांक 2 मई 2024 को वादी चंदन पुत्र मनोज चौहान निवासी ग्राम नरसिंहपुर थाना देवगांव जनपद आजमगढ़ द्वारा थाना धामपुर पर तहरीर दी गई कि अभियुक्तगण योगराज व ममतेश पुत्रगण मूलचंद, गगन व सोनू पुत्रगण महेश, मोनू पुत्र रमेश, रेखा पत्नी ममतेश निवासीगण ग्राम हकीमपुर नारायण उर्फ नंगला थाना धामपुर द्वारा दिनांक 25 अप्रैल 2024 को वादी की बहन के साथ मारपीट की गई। दिनांक 29 अप्रैल 2024 को वादी को पता चला कि उपरोक्त अभियुक्तगण द्वारा वादी की बहन को मार दिया तथा हम लोगों को बिना बताए वादी की बहन का अंतिम संस्कार भी कर दिया। तहरीर के आधार पर थाना धामपुर पर केस दर्ज किया गया। विवेचनात्मक कार्यवाही के दौरान अभियोग से धारा 302 भादवी का लोप कर धारा 306 भादवी की वृद्धि की गई। दिनांक 3 मई 2024 को थाना धामपुर पुलिस द्वारा अभियुक्त योगराज पुत्र मूलचंद निवासी ग्राम हकीमपुर नारायण थाना धामपुर को गिरफ्तार किया गया। अभियुक्त की निशादेही पर मृतका की जली हुई अस्थियां, मेटल की दो चूड़ी व दो चेन बरामद की गई। अभियुक्त ने पुलिस पूछताछ में बताया कि मेरी शादी लगभग दस वर्ष पूर्व खुशबू से हुई थी। हम दोनों के दो बच्चे हैं। मेरे साले चंदन चौहान की शादी दिनांक 25 अप्रैल 2024 को होना तय थी। मेरे ससुर मनोज चौहान ने दिनांक 21 अप्रैल 2024 को अपनी छोटी लड़की तनु की सगाई भी मेरे ही गांव के मोनू पुत्र रमेश के साथ तय की थी और मोनू को भी शादी में आने का निमंत्रण दिया था। मेरी पत्नी खुशबू ने मेरे ही गांव के सोनू व उसके भाई गगन पुत्रगण महेश को भी शादी का कार्ड अपने पिताजी से दिलवाया था। मैं नहीं चाहता था कि सोनू और गगन मेरे साले की शादी में शामिल हो, क्योंकि सोनू का मेरी पत्नी खुशबू से प्रेम प्रसंग था तथा लगभग पांच छह महीने पहले मैंने अपनी पत्नी खुशबू को सोनू के साथ आपत्तिजनक स्थिति में देख लिया था, लेकिन खुशबू नहीं मानी और जबरदस्ती सोनू व गगन को हमारे साथ शादी में ले गई। अपने साले की शादी में शामिल होने के लिए हम सब लोग ट्रेन से दिनांक 23 अप्रैल 2024 को आजमगढ़ गए थे। मैं चाहता था कि मेरी पत्नी सोनू से बात न करे, परंतु मेरी पत्नी खुशबू मेरी बात नहीं मानती थी और लगातार सोनू के संपर्क में रहती थी। इसी बात को लेकर मेरी कई दिन से खुशबू से अनबन चल रही थी। सोनू भी मेरी पत्नी पर दबाव बनाए हुए था कि तू अपनी बहन की शादी मोनू की बजाय मेरे भाई गगन से करा। दिनांक 29 अप्रैल 2024 को मैं तथा मेरे घर वाले खेत पर गए हुए थे।
दोपहर करीब एक बजे जब मैं घर पर पहुंचा तो मैंने देखा कि मेरी पत्नी दुपट्टे के सहारे पंखे से लटकी थी। मैंने तुरंत दराती से फंदे को काट दिया और अपनी पत्नी को उतारा लेकर तब तक वह मर चुकी थी। इस दौरान गांव के अन्य कई लोग भी आ गए थे, जिन्होंने मुझे समझाया कि तुम इस घटना की सूचना अपनी पत्नी के मायके वालों और पुलिस को दे दो। उसके बाद मैंने घटना की जानकारी अपने भाई ममतेश व सोनू पुत्र महेश को दी, तो मेरा भाई ममतेश तथा सोनू अपने भाई गगन के साथ आ गया और मोनू भी आ गया। सोनू ने मुझसे कहा कि इसमें हम तुम दोनों लोग फंस जाएंगे और बगैर किसी को बताए चुपचाप इसका अंतिम संस्कार कर दिया जाए। मेरी समझ में भी सोनू की बात आ गई कि मायके वाले आएंगे कहीं पुलिस केस न कर दे, इसलिए हमने इसके मायके वालों को सूचना नहीं दी। मैं तथा सोनू दोपहर में ही खेतों के रास्ते खुशबू के शव को कंधे पर लादकर गांव के शमशान में ले गए और गगन तथा मोनू और मेरा भाई ममतेश पीछे से ईंधन लेकर आ गए और हमने दोपहर में ही खुशबू का अंतिम संस्कार कर दिया, जिसका गांव के लोगों को पता नहीं चल पाया, लेकिन फिर भी किसी तरीके से सूचना खुशबू के मायके वालों को लग गई। खुशबू के घर वालों ने हम लोगों के विरुद्ध मुकदमा लिखवा दिया। जिस दुपट्टे से खुशबू ने फांसी लगाई थी, उस दुपट्टे को भी शव के साथ ही जला दिया था। धामपुर से साकिब शेख की रिपोर्ट।